आप सबका स्वागत है आप लोग किसमें ज्यादा कि एक मिन टीचे का मैंना आप सबका स्वागत है और हम लोग अनिमेशन की बात करने वाले है और अनिमेशन बहुत ही इंट्रेस्टिंग और बहुत इक्साइटिंग टॉपिक है और मैं आशा करता हूं आप सब लोग इसको एंजॉय करेंगे और बहुत ध्यान से सुनेंगे और हम लोग जिस्ट बिफोर वी स्टार्ट शुरू करने से पहले बस दो दीन चीजें हम लोग करने की हम सेशन किस तरह से ले रहे होंगे तो मैं अपनी स्क्रीन शेयर कर देता हूं और देन वी कें पंटिन्यू इसब को अब एसा है कि हम लोग अनिमेशन के बारे हम बात करेंगे और अनिमेशन के अंदर हमें यह समझना है कि अनिमेशन जो है वो बहुत सिंपल चीज है पहले एक छोटा सा यह भी कर लेता है कि आप जब भी हम बात कर रहे हूं तो आप लोग आप चैट का यूज कीजिए पूरी तरीके से और पूरी तरह ऐसे पार्डिसिपेट कीजिएगा मतलब एक टूवे सेशन मुझे बता चलता रहे कि आप जो कुछ समझ में नहीं आएगा तो पठा अगर आप हैंड रेस करेंगे और कुछ बहुत अर्जेंट होगा तो मैं डेफिनिटली आपको मैं रिक्वेस्ट करोगा कि आपना माइक करें तो हम लोग बात करने वारे हैं अनिमेशन की तो सबसे पहली बात है कि अनिमेशन जो और जो फंडमेंटल्स होते हैं फंडमेंटल्स उसके उपर एक बिल्डिंग बनती है जिसे नीव होती है उसके उपर एक बिल्डिंग बनती है तो यहां पर हम वो नीव की बात कर रहे हैं अगर हमारी नीव बन गई तो हम उसके उपर गुछ भी बना सकते हैं अगर नीव ही बनी है तो जितनी भी सुंदर बिल्डिंग हो वो सुन और लेटर उसका बेडागर की होगा तो यहां पर हम कोशिच करेंगा उसके को समझने की और दूसरा हम लोग जैसे मैंने बता है कि हम लोग विल अराइव अंसर तुगेदर अब इसमें होता क्या है कि आप लोग सब बहुत ही एजुकेशनिस्ट और पड़े लिखे लोग हैं और हम लोग तो ज्यादा प्रेक्टिस में रह गए हैं हम लोग जादा इतन अगर हम कुछ गलत बोले हैं या कुछ आपको लगए कि उस में क्रेक्शन करनी हो तो में जोरूर, मुझे चैट में बतायेगा खास तो पर जो हमारे मैंट्स के टीचर्स हैं जो हमारे फिनिकस केड़ी से उनके लिए यह सेशन्स में कुछ बातें बहुत बशून होगी तो और like I said, it's going to be an open session, use chat, raise hands, and we'll just discuss, okay? Now, considering, अब हम आगे पढ़ते हैं कि हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं इस session में, तो हम लोग पढ़ने वाले हैं एक बेसिक इंट्रोडक्शन, और फिर हम लोग बात करेंगे, उसमें अलएलग फेजि़ होते हैं, एक फेज प्री प्रोड़क्शन होता है, तो हम लोग प्री प्रीड़क्शन पर ज्यादा फोकस करने वाले हैं, कि बाकी के sessions में बाकी phases भी बताए जाएंगे, तो pre-production के उपर हम थोड़ा बुग करेंगे, और हम story voting, story voting समझें थोड़ा detail में, और short taking, और then we'll have some questions, questions generally भी हमारे चलते रहेंगे, अगर last minute time होगा, तो we can have exclusive question session, question answer session, now, before we continue, मैं request करूंगा, आप लोग दिहान से इक बर देखेगा कि हम what are we getting into, हम करने क्या जा रहे हैं, हम किस चीज में घुसने वाले हैं, तो animation को सब लोग अलग करीके से देखते हैं, मैं एक छोटा सा animation present करना चाह रहा हूँ, करीब दो मिनट का है, आप एक बार उसको देखेगा, और उसको बहुत ध्यान से देखेगा, क्योंकि हम उसको बीच में सेशन में भी एक दो बार might be referring to it, तो फिर हम उसके बाद में बात करते हैं, ठीक है, तो इसको देखेगा, I'm sorry, पाल सबना करीब ऊक्राद है, रहाँ, मैं भी झार्जा, घ्र वतान गिरूँ ध्यान अर्त भी समाक्राद देखेगा, भी इसके बात करते हैं, तो इसको भी. अप्राइब कर दो रहों कर दो कर दो कर दो अ कर द कर दो झाल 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 मुझे पता चला आडियो का कुछ इशू हो रहा है बद डोंट वरी ऑडियो इसमें इंपोर्टन नहीं है बद इसके अंदर जियां मैं समझ रहा हूं इसमें आडियो नहीं था जी यहां पर हमने जिन चीजों की बात की हैं यहां पर की यहां पर यह जो पहला टाइप की अनिमेशन आडियों इस आव आडियो था शच आडियों की आप की आप हम लोगों को कुछ एक चीज एक कुछ सम्झाना चाहरे हैं सुसाइटी में इस अलसो काल बीहेवियर चेंज चंच करना चाहरे हैं चाहे कुछ 2% भी हो बट हम कोशिश कर रहे हैं यह एक इसका परफस है सेकिंड वाला जो है this is again this is an advertisement public service but this is what is important is ki joh pehla wala thah yeh text based animation hai hai na yaha pere humne text ko istamal kiya text is yemara character hai second wale meh is walay animation meh humne joh characters use kiya hai yeh 2D animation hai 2D ka matlab hai ki 2D dimensional animation hai yeh hum log ar thore detail main ispa baat kar rahe hongge yeh joh animation hai yeh ah iske anndar 2D aur 3D dono ko joda gaya hai isme joh agar aap isko gohdiyaan se dekhenge ah ki isme joh ah background hai woh three dimensional hai aur joh cheeze moove kar rahe hai woh two dimensional hai thik hai then this is again example of 2D animation iska aur yeh last me joh hai is yeh bhi 2D animation hai iske anndar eek special cheize istamal hoi hai jisko fx kehetethe fx kind of short form short form hai effects ka fx ka matlab hoota hai yeh joh lighting type ki chize hai na is qisam ki chize aur purpose iska of course yeh toh isko bhai isko bhai dhihaan se dekhenge bhai bhai interesting hai this is the other end of the spectrum yeh jisai kaite na iska indra dhanushka dousra kona hai ki yeh toh ki yeh toh biilkul basic wali haamne text based animation dhekhi iske anndar yeh joh haamne last me dekha ta joh gilheri thi gilheri bhi animated thi toh yeh toh yeh maatlab hum itna realistic chizayin bhi animation bhi bana saktayin yeh gilheri yeh animated hai aur yeh animated hai kiunki batabh iske anndar animation meh bhoot sari layers hai bhoot sara kam kiya gya hai and this was for a feature film toh iske anndar sir kaisi bana saktayin hai Avine ji bola raha hai jya haan usi par hai ngay abhi abhi x2 session kar lije phir aap bata yeh ka kaisi bana saktayin toh yeh iske anndar na bhoot sara layers hai and this is a very high end animation ka example hai yeh bhoot hi mutskill aur eek badhi team isko banaati uska example hai ishi tariqe se joh last one mne dekha yeh eek game ka part hai eek film ahi thi ok jano yeh us meh use hoi thi animation toh iske anndar joh hai ismeh game meh kya ismeh kya hoata hai ki film meh joh film ka main joh protagonist joh actor joh hero hai woh eek game designer hai toh apni zindaki ke around eek game bana ta hai toh yaha pere humneh ishtamal kiya hai exagration ka atishyukti thik hai humneh har chizko thwoda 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 zahada badaya gaya hai iske anndar joh hai lights joh iske anndar joh lighten hai joh sorry joh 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 reflections hai woh har eek chiz normal se tori si zahada hai yeh dekhye ga like yeh dekhye joh his gaming feel so isco hyper realistic joh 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 cover kiya humneh basic animation cover ki joh ki realism se bilkul दूर था, कोई लेना देना नहीं था, फिर हमने थोड़ा सा, थोड़ा सा character animation की दरफ आये थे, जो 2D animations थी, फिर हम आये थे realistic animation में, जहां पर हमने बात की थी, ये चेडिया और ये गिलैरी आपको दिखाया कि हम इतना real चीजें भी बना सकते हैं, और फिर ये है बिल्कुल उस के अंदर है कि hyper realistic, कि हम realism को भी हमने आगे बढ़ा दिया, हमने realism को भी हमने पीछे छोड़ दिया, हमने एक सपने की दुनिया में खुच गए, तो ये सब कुछ हम animation में create कर सकते हैं, तो इसके अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं, अभी हम लोग उसको आ रहे होंगे, तो दे कि हर एक चीज में सबसे पहले पूछना चाहिए क्यों, एक किताब है, Simon Benek नाम के किती की, वह फेमस किताब है, Start From Why, तो हम सबसे पहले हम, let's start कि हम animation करना क्यों चाह रहे हैं, कि animation क्यों, why only animation, why not a PPT, why not a game, why not a print, तो animation क्यों बनाना चाहिए, और क्या advantages animation की, इस बारे में कोई कि any inputs from you guys, आप लोगों के कुछ, आपके क्या विचार रहे हैं इस बारे में, कि animation क्यों बनाना चाहते हैं, आप क्यों सीखना चाहते हैं animation, new generation demand, जी, ज्यादा engaging है और effective है, easy for understanding, appealing, बिल्कुल, बिल्कुल ठीक, realistic भी होती है, and easily convey, very effective, very nice, so it's good कि आप लोग सब, मैं, आप जब मैंने सोचना शुरू किया कि हमें क्यों animation चाहिए, तो ये कुछ एक दो points मुझे समझ में आये थे, कि एक तो है कि it lightens the mood, है न, कि जब अपन animation करते हैं, तो फिर हमें समझ में आ जाता है कि भाई, हम जब लोगों से बात कर रहे हैं, तो कुछ serious बात नहीं है, और जैसी mood lighten हो जाता है, जब जैसे आप लोगों ने भी देखा होगा, अगर हम बच्चों को, बच्चों को, अगर हम बोल रहे हैं कि बच्चों अब दिहान से सुनना हुआ बहुत important जिस बढ़ाने वाला हुँ, तो उनका दिमाग वैसी बंद हो जाए, पर अगर उनको बोलेगा कि कि अम लोग एक गेम केलेंगे, अम लोग मस्ती करेंगे और कुछ थोड़ी सी बात भी करेंगे, and suddenly सब के सब बहुत excited हो जाएंगे, and आधी लड़ाई हमारी हो जाएगी, so that is where animation helps us in education, right, दूसरी चीज है इसके अंदर कि ये attention को बहुत easily attract कर लेता है, क्योंकि इसके अंदर क एसी चीज़ें हो जाती है, आप बहुत अजीब सी चीज़ें दिखा सकते हो आप हाथि जो घटने को जए धब और के रछे बहुत gotta तो obviously हमारा धिहान उस पर जाता है उस पर हमारा धिहान गया तो हमारी अगेन आधी लड़ाई हमने चीत ली हमने आधा उनको बच्चों को उनने जब उनकी अटेंशन मिल गई उनकी आधी उनकी वह मिल गई तो फिर हम आगे उनको पढ़ा सकते हैं न किसी ने बता है इनहांस इनहीं टेंशन इंशन गी तो प्राई था उनकी वारी से वह जो लुए तो यह तो यह दो सुरेज डी ने लिखा है कि लॉट पैसइच आप इसमिल अब इसमें पूरी एडियो में होता है और अनिमेशन कि आंता है इजो आप बता रहें तो वीडियो में होता है यह तो अगर खाली अनिमेशन पर लागू नहीं होता है और हर मीडियम पर लागू होता है तो यह एक हमने इसके अनिमेशन की जो हमें देख रहे हैं कि लाइटेंशन इसलिए और एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि यह हमें जो डिफिकल्ट तू शूट टॉट टॉपिक्स है एक सर्जिकल प्रोसीजर सिखाना है किसी को आपको बताना है कि भई घुटन कैसे रिफ्लेस करते हैं और उत्वड़िक सेशन को सिखा लेए अब बताएए जब कुई से घुटना टूटेगा तब तब तर लास्रूम बेट करते रहेगी क्या उनका तो अपना सेशन उनका उनको पूरा करना है सेमेस्टर तो वहाँ पर अनिमेशन मदद करता है सिमिलर्डी अगर आपको अब आर्मी के ऑफसर्स को सिखाना है भई लड़ाई का पर्टिबलर पैंतरा सिखाना है तो यह तो भई आप हजार ओ लोगों को इक अठा कीजिए और उतने सारे टैंक्स ल की अधान कि दूसरा कुछ शीजे होती है जिनको फंटसी कहते हैं जिनको जो कि रियालिटी में नहीं होती है आं जैसे उमने वह गेमिंग से से शेंशन की बात कर रहे तो इनको मैं तो कहता हूं और पिकासो रेकासो के वारे में तुछ एक्षारा सपढ़ने का मिला तो वो कहते हैं जी इस इस हायर रियलिटी इस नॉट अन्रियल विकास वेक्ष्टे है वाट आप धर यू ठिंक इस रियल तो जो भी आप सोचते हैं आपके विचार हो रियल होते हैं. अब अगर रियल होते हैं, तो उन विचारों के को आप किसी को बताना भी तो चाहेंगे, तो वहाँ पर हमें animation मदद करता है. तो ये सब की सब चीजे हैं जो animaties' की जो है advantages हैं. और एक रखर advantage है कि यह जो है एबस्टेक्ट कॉंसेट्स को बताने में भी हमें मदद करता है कि कई बर क्या होता है जब आप किसी को मालीजे आप मैनेजमेंट की चीजें अरे वाँ सर आपकी आवाज बहुत अच्छी लग रहे हैं आप रेडियो सुन रहे हैं सर आप भुत ध्यान से सुन रहे हैं इसलिए आपको ऐसा लग रहे हैं या आपका प्रेम है कि आपको मेरी आवाज अच्छी लग रही है पर मैने कभी सुना नहीं किसी से किसी को कोई खास मेरी तो उन तरीकों को shoot करना भी मुश्किल है, उनको draw करना भी मुश्किल है, मगर उनकी hierarchy को समझना जरूरी है, आप बता रहे हैं, तीन टाइप के project होते हैं, कुछ ऐसा होता है, कुछ ऐसा होता है, इसके अंदर यह होता है, तो वहां पर हम फज जाएंगे, तो वहां पर यह हमे schematic बनाने में आसान करेगा, schematic diagrams बनाने में, ठीक है, जो diagram जिसके अंदर के वाल boxes हैं, मगर एक concept समझ में आ गया, तो वहां पर, जैसे किसी में बता है, n-dimension figures, बिल्कुल ठीक है, पुनम मैं बताया है, तो यह सब चीजे, यह हमारे advantages है, animation के, तो animation के advantages जब हमने समझ लिए, तो अब हम थोड़ा सा एक और next step पे चलते हैं, कि animation का मतलब क्या है, ठीक है, इस सवाल वैसे तो पहले होना चाहिए ता, पर आपको भी समझ में आएगा, कि क्यों बाद में आया है, आप मुझे बताईए, कि animation से आप क्या समझते हैं, ज़रा सोच के बताईएगा, मुझे, क्य if we were to design or create or construct, if we were to construct a definition of animation, what would be the definition of animation की definition क्या होगी, yes, suddenly मैं से जाने बंद होगी, yes, it puts life to pictures, okay, imagination in virtual form, sir, क्या यह है, definition है, सोचिए, definition मतलब की one-to-one mapping चाहिए होगी, जो हम बूल रहे हैं और जो हम बताना चाहरे हैं दोनों में, imagination in virtual form, animation is the motion of still images, yes, this is good, so, Saima जी, आप से एक चोटा सा सवाल और है, आपने बताया, कि animation is the motion of still images, but is there anything moving, सोचिएगा, आप सामने बेठे हैं, आपके सामने TV चल रहा है, क्या चीज़ है, आप हिले हैं, आप हिले ह आप हिले हैं, तो कभीता को animation तो हम बूलेंगे, it is tool to create art, anything in motion, anything in motion, again, same question, what is moving, so, sir, animation is a technique that makes still images appear to move by rapidly displaying sequences of, yes, Dr. Monika Jaiya Soni, but बिल्कुल आपने बहुत सही चीज़ है, आपको congrats, so, animation, what do you understand by animation, so, lot of people think that animation is cartoons, animation cartoons, animation graphics, animation moving pictures होते हैं, जो कि सब कुछ सही है, पर अगर हम समझें, animation कैसे काम करता है, और animation क्या होता है, तो हम यह समझ में आता है, कि animation एक तरीका है, जिसमें, यह बहुत ध्यान से सुनियेगा, जिसमें in which figures are manipulated to appear as moving images, उसमें जो figures हैं, उनको manipulate किया जाता है, manipulate मताब उनके साथ में छिड़कानी की जाती है, जिससे कि वो appear हो, जिससे कि वो ऐसा दर्शे, ऐसा दिखें, कि वो moving pictures है, देखिए, बहुत important है यहाँ पर कि कुछ भी move नहीं हो रहा है, जैसा मैं बताया, ना आप move हो रहे है, ना साम्मे वाली screen move हो रही है, कुछ भी move नहीं हो रहा है, एक किसी अड़ा आप एक जन्डा हिल रहा था हवा से, तो किसी ने पुछ पुछा कि अना ये जन्डा हिल रहा है, तो वो बड़ी philosophy पढ़े का आयते तो ने किसी ने बला, कि जन्डा नी हिल रहा हु, हवा जंडे को हिला रहे है तो उनके गुरुजी ने बोला, बच्चों, ना हव कि आपा हिल रही एना जंदा हिल रहा है कि एल तुम्हारा मन हिल रहा है तो यह कहने कि बतलब ध्यान दो क्लास में बट वट वट इमेंट वर समधियर इंट्रस्टिंग कि एना अनिमेशन एक तरीका जिसके अंदर फिगर्स को मैनिपुलेट किया जाता है जिससे कि आपियर अब थोड़ी देर पहले किसी ने लिखा भी था तो उनको खुद कॉंग्रेक्स में उस वोकत दिया नहीं मैं पता दूगा तो आगे मेरा पंच चला जाएगा तो परसिस्ट्रेंस अब विजन हम लोगों ने सबने पढ़ा हुआ है 6-7 में कि उसके उपर यह काम करता है तो यह हमारी आँख है और इस आँख पे जो है इस तरीके से एक इमेज बनती है इमेज में जैसे ही कोई चीज सामने आती है उसकी एक इमेज पीछे बन जाती है हमारे रेटिना पर है यह कॉन्वेक्स लेंस होता है हम सब कुछ कहा रहे हैं पता है अब यह इमेज जो होती है यह image ना तो permanent होती है, और ना यह temporary होती है. यह ना तो हमेशा रहती है, और ना यह temporary भी क्यों नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आकर के चलेगी, कुछ time तक रहती है. अगर उतनी देर के अंदर हम एक दूसरी image बना दें, तो थोड़ी देर के लिए हमारे दिमाग में पिछली image और नहीं image दोनों एक साथ रहेंगे. अब अगर जो नहीं image बनाई है, यह देखिए, animation in simplest words, हमने एक image दिखाई. ठीक है, हमने एक image दिखाई, और जब तक उस image की retina पर एक image बनी, तब तक हमने एक और image दिखाई, जो की पिछली image से बहुत हलकी सी अलग है. It could be different in size, in shape, उसका आकार अलग हो सकता है, उसका size अलग हो सकता है, थोड़ी बड़ी यां छोटी हो सकती है, थोड़ी से हिली होई हो सकती है, थोड़ा सा रंग बदल सकता है. कोई भी एक चीज़ यां, बहुत हलका सा अगर हम उसको हिलाए, जो कि लबबग लबग वैसी हो, वो दिखाएं और जैसी ही वो दिखाएं तब तक पिछली image को हटाना शुरू कर दें, तो इसको हमारा दिमाग कैसे interpret करेगा कि वो image बदल के यहां पर आ दें, और यही का सिद्धानत है, यह इस्तमाल कर रहा है क्या? Persistence of Vision, जो हमने अभी यह पड़ा, यह Persistence of Vision को इस्तमाल कर रहा है और इससे हमारे को क्या हो रहा है कि हम कुछ भी बना सकते हैं, अब animation के आप लो बहुत सारे टूल्स पढ़ेंगे और अभी बहुत तीजी से चीज़ें कि हम एक चीज़ दिखाएंगे, थोड़ा सा उसको मूग करेंगे, एक नई चीज़ दिखाएंगे, और इतनी जल्दी से करेंगे कि हमारा जो Persistence of Vision है, उसके टाइम से कम हो, अगर हम यह कर रहे हैं, तो फिर हमारा काम हो जाएगा, किसी ने बुचा हाउसर, तो हाउसर का जवाब यही है कि इसके बहुत तरीके हो सकते हैं, तो एक बहुत ही इंटरस्टिंग तरीका होता है, जिसके अंदर हम, देखिए मैं आपको यह बोला है कि यह जो सिदानता है, यह हर जगा काम आता है, हर जगा काम आता है, तो इसका मतलब यह हो गया कि भई, यह आपके व पर बना हो, तो बिजली का भी तो छोड़िये, कंप्यूटर तो छोड़िये, कैमरा तो छोड़िये, बिजली का भी प्रयोग ना हो, ऐसी कोई चीज. तो आएए एक वीडियो देखते हैं, और उसको देखेगा, यह एक तरीका है, एन्मेशन को बनाने का, जिसके अंदर, जिसके अंदर हम, यह तरीका टीवी से भी पुराना है, देखिए इसको. करते हैं, झाला है, अंदर, इसके अंदर हम, हमाबे का के बच़्ये बनाना टीजैस, प्रभा क्रशपा क पात्मारी सी टुराना लिए एक छिए हमादने का टीजा समथ constitution, पिए हमादर, तो तो आएए मेंदर हैं, अन्मेदर बने केवादने, ब псих से हमादरी किनल भी तो देखा आपने इसको क्या कहते हैं किसी ने बहुत अच्छे से बताया मुझे इसको कहते हैं फ्लिप बुक बलगर सिंग जी ने बताया और क्रिकेट बुक का भी नाम दिया जाता है कलपेश जी बता रहे हैं क्रिकेट के लिए ऐसे बनते हैं कुछ एक दो सवाल आए हुए है अगर हम जगजीत को और मैं कुछ पूछना चाहती हैं बताएंगे इस अपना को अन्म्यूट करके जब्धी सबताएं पूछें पूछें पूछना तो नहीं था लेकिन मैं अब इस एक को इन्पूटी बेड़ी थी कि पूछ जादूगर आते हैं यहां स्कूज में कई पार लाइक जादूगर तो नहीं कुछ आते हैं शो करने के लिए कोई तो उनके पास भी होता है उनके पस एक स्रेय से भी कुछ भू करते हैं मूँ आपनो आइडिया रिकारिंग देखा यहां कि जिसे बच्छों को दिखाने आते हैं तो वह भी इस ही इस पे होता है बेस पॉसिबल मैं आम शूर ऐसे कुछ उता होगा जी है सुषिल जल्दी से बताईए सुषिल सैनी जी कुछ पूछना चाहेंगे अच्छ ठीक है तो बाद में आपसे बात करते हैं तो हम बात कर रहे थे कि यह इसको हम कहते हैं flipbook और यह flipbook जो है यह बहुत पुराना पुरानी टेक्नोडोजी है तकनोडोजी अगर हम इसको बोल सकते हैं यूंकि यह जो है इस्तमाल हुई है even before the advent of you know फिल्म बायोस्कोप येस बायोस्कोप भी इसी सिद्धान्त पर चलता है तो बेसिकली इसमें कुछ भी नहीं है यह आप बहुत आराम से बना सकते हैं और इसके अंदर आपको sketching की knowledge तो चाहिए है मगर बहुत basic knowledge से भी बन जाता है यसे यह आपने एक चीज़ बनाई और एक पिक्चर और दूसरी पिक्चर में बहुत हलका से बहुत कम फरक है ऑफकोर्स जिसको sketching आती है उसके लिए तो बहुत ही असान है पर हमारे जैसे लोगों के लिए भी अगर हम केवल matchstick figures बनाते हैं और matchstick figures में केवल एक माची से के एक line और मुंडी और दो बाजू दिखा दी और उसमें हलका से movement कर दी आइडिया एस कि जो हम कहना चारहे हैं हम जो बच्चें को बताना चारहें वो उन तक पहुंच चारहे और इसको एक book से बनागर कि आप बस इसको इसे flip कीजिए और यह एक simplest सबसे basic तरीका है animation को बनाने का जब ह अब हम आगे बढ़ें कि animation में हम क्या क्या कर सकते हैं animation में इस सिदानत कहा मिस्तवार और कहा कहा कर सकते हैं तो इसमें क्या होता है कि हमें 2-3 टाइप की animations हो सकती हैं ऐसे तो हजारों किसम की हो सकती है और animation अपने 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 यूनीक होती है पर समझने के लिए अगर हम समझे तो एक तो देखे 2D animation होती है ठीक है इनके बारे में किवल इंट्रोड़क्शन की बात कर रहे होंगे यह सब चीजें आजकर पॉसिबल है तो 2D animation और 3D animation की जो हम बात करते हैं dimension की dimension एक mathematical concept है इसका मतलब होता है कोई बता सकते हैस को क्या बोलेंगे हिंदी में इसको बोलते हैं आयाम है ना तो आयाम अब हमारी जो मैट्स वाले सुडेंट्स हैं मैट्स वाले टीचर हैं वो बहुरोना शुरू हो जाएंगे अमरिता जी थैंक यू मैने पहले बता दिया था आयाम तो देखिए dimension क्या होता है dimension अगर हम समझें dimension का मतलब है कि कोई एक वस्तू कितनी दिशाओं में उसको हम हिलने की उसको हम मूव करने की परमेशन दे रहे हैं उसको कितनी जगह पे हिलने की आजादी है ठीक है तो अगर कोई देखिए इसको में जाएगा तो इसको कहते हैं वह जी रॉड़ाइमेंशन अगर हम बात करते हैं वह एक लाइन में कोई चीज चल रही है तो देखिए इसका प्रैक्टिकल एग्जामपल है अगर कोई मुझसे मैं जैपूर से माली जे मैं एमदाबाद से दिल्ली आरा हम और मुझसे ग़र पे दिल्ली से कुछ पूछ था एफोन करके कहा पहुंचे तो इसका मझसे मुछ बहुता सा मतलब हैं कि मुछे कुछ और बताने की जरूरत नहीं है कि मैं कहा भूम रहा हो मैं कहा हूँ क्योंकि उसको पता है वह एक सीधी लाइन में चल एक रेल की पट्री पे चल रहा है क्यों क्यों कि जाने अन जाने में हम ये समझ रहे हैं वो अब्यक्टी ये समझ रहे हैं ये समझ रहा हूं कि हम one dimensional one dimensional में communicate कर रहे है तो केवल एक ही एक ही input काफी है ये बताने के लिए कि मैं exactly कहा हूं है न ये one dimensional communication होती है थेंक्यू मीनु जी आपके इंकरेजमेंट के लिए। सेकंड इस की 2D डिमेंशन, 2D के अंदर जिसमें हमारे पास में अजादी है दो दिशाओं में मोव करने की मतलब प्लेन जैसे एक टेबल पर अगर एक चीटी चल रही है तो यहां आगे जाएगी है पीछे जाएगी है लेफ्ट यहां राइट जाएगी ठीक है ना उसकी पूजिशन को उसकी पूजिशन को यूनीकली बताने के लिए मुझे दो इंपूट्स चाहिए कि वह लेफ्ट मुझे मिल जाती है तो मुझे समझ में आ जाता है कि वह चीटी कहां पर है तो यहां पर बोडी इन पर इन आपकी बात सही है मगर अब मुझे आगे बताएं यह 3D है या 4D है Einstein तो कहते हैं 4D है Einstein जी कहते हैं कि जो टाइम है वो चौथी डैमेंशन है जैसे हम यह तीन डैमेंशन में मूव कर सकते हैं चौथी डैमेंशन में भी टाइम में भी आगे पीछे जा सकते हैं theoretically के वाल आगे मतलब practically हम खाली आगे ही जा सकते हैं पर Einstein कहते हैं हम पीछे भी जा सकते हैं पर इस सिद्धान्त का भी हम प्रयोब कर सकते हैं क्योंकि फिल्म में तो हम पीछे भी जा सकते हैं जो हमने एनिमेशन देखाई हैं उसको रिवाइन तो करी सकते हैं तो ultimately what I am trying to say is कि जो dimension है इसको जैसे हमने समझा तो हमें समझ में आया कि हम जो ये हम क्यों समझ रहे हैं ताकि समझ रहे हैं हम कितने किसम की एनिमेशन होती हैं तो जो हम 2D और 3D की बात करते हैं तो 2D एनिमेशन वो है जिसके अंदर हम 2D space मतलब ये जो तीसरा कॉलम है तो 2D space में हमारे फिल्म में जो characters होंगे जो चीजे होंगी उनको move करने की आजादी 2D space में होगी ठीक है और वो चीजें भी 2D dimensional होंगी और 3D animation वो हो जाती जिसके अंदर ही दोनों की दोनों चीजें 3D dimensional होंगी तो 2D animation is an animation film which involves flat characters moving on a 2D canvas कि हमारा canvas जो है हमारा चित्रपड भी 2D है और हमारी चीज भी जो चीज पर move करने हमारे पात्र भी 2D ठीक है similarly इसके examples हमने देखें तो हमने जैसे पहले हमने कुछ देखे थे तो इसके अंदर इस picture को को त्यान से देखिए हम analyze करते हैं इसको कि अब इसके अंदर ये खचर है एक वेक्ति आगे खड़ा है तीन चार वेक्ति पीछे खड़े हैं पर ये सारे के सारे actual में तो एक ही screen में है न हमने इनको आगे पीछे जो किया तो हमने आगे वाले वेक्ति कि अगर आप height देखेंगे इसकी height पीछे वालों से थोड़ी सी ज़्यादा है और उसके कारण हम एक धोखा create कर रहे हैं हम एक illusion create कर रहे हैं जिससे हमें हमारी आखे और हमारा दिमाग ऐसा समझ रहे है कि हमारे से ज़्यादा पास है कि ये वेक्ति सबसे आगे है उसके बीचे खचर है और उसके बीच इन दोनों की size में फर्क है तो इसके अंदर हम size में फर्क करते हैं हम इसके अंदर चीज़ों को overlap करवाते हैं यसे ये ये जो इंस्सक्टर है इसके बाजू से पीछे वाला जो हवल दार है वो तोड़ा से ऊवरलैक हो बाला है इन सब चीज़ों हम एक illusion create करते हैं similarly shadows जैसे इसकी जो 4 पाई के नीचे shadow बढ़ रही है इसे एक illusion create हो गया कि यह 4 पाई है और यह जमीन है बट यह सब कुछ हम create कर रहे हैं इसमें से कुछ भी automatic नहीं हो रहा है क्योंकि computer की दुनिया में computer के memory में यह सब केवल एक ही plane पे अंसर है यह क्योंकि यह एक 2D animation है ठीक है तो यह 2D animation होता है और इसी तरीके से अगर 2D होता है तो कुछ 3D भी होता होगा तो 3D animation क्या होता है 3D animation होता है जिसके इंदर हमारा object भी 3 dimensional हो और हमारी जो movements हैं और जो हमारे space है जो हमनों उसको आजादी दे रहे है move करने की वो भी 3 dimensional हो किसी ने बोला Tom and Jerry 2D है Tom and Jerry तो इस टॉपिक है सर उसके उपर फिर्म भी बनी है उसके उपर 3D फिल्म से भी बनी है हाँ पहले बहुत सारी 2D फिल्म बनी थी अभी रिसेंटली जो बन रही है वो 3D फिल्म बन रही है तो नौ 3D फिल्म के 3D फिल्म के अनिमेशन के कुछ एक्जांपल अगर हम देखे हैं छोटा सा एक्जांपल है तस सेकिंड का इपर देखेगा तो आपको समझ में आएगा कि कैसे 2D से अलग है यह देखे अब यहां पर मैं क्यों बोल रहा हूं कि यह 2D है यह 3D है और वो 2D है तो इसके अंदर आप यह आउटपुट की बात नहीं है थोड़ा सा बात है कम्प्यूटर इसको कैसे इंटर्प्रेट कर रहा है और कम्प्यूटर की मेमरी में कैसे स्टोर हो रहा है तो कम्प्यूटर की मेमरी में यह जो बच्चा है यह एक शेप की तरह स्टोर हो रहा है और कम्प्यूटर की मेमरी में इसके सारे यह चारो तरफ से एक शेप की तरह स्टोर हुआ है इसका पीछे की दिवार भी है अगर जब हम पीछे गबबर्सिक की बात करें थे उसकी किवाल एक की दिवार थी, उसकी कोई depth नहीं थी, इसकी depth भी है, इसमें अगर हम चाहें तो हम देख सकते, जैसे हमने इसके सिर का एक उपर का कोना देख रहे हैं, साइड का कोना देख रहे हैं, तो यह फर्क है, मतलब इसको जब हम computer में बनाएंगे तो हम एक sphere बना रहे होंगे, और जब हम उसको बनाएंगे, क्या नाम है, जब हम इसको बनाएंगे, 2D animation को बनाएंगे, तो हम एक flat surface बना रहे होंगे, ठीक है? तो अब just quickly आगे बढ़ने से पहले हम एक बहुत छोड़ा सा concept इसको कवर कर लेता है, फिर हम आगे बढ़ेंगे, कि animation का एक तरीका classify करने का तो यह होगा, कि वो practically कैसी बन रही है, और दूसरी classification यह भी हो सकती, कि उसके अदर subject किया है, तो subject किया है कि उसके अंदर हम कुछ infographics सकते हैं, तो infographics में हम बात करते हैं, जब हम कोई information ग्राफिक के तरूब बता रहे हैं, और एक हो जाता है कि अगर हम कोई कहानी सुना लें, तो character-based और infographic-based, तो infographic-based animations जो होती है, वो कुछ-कुछ ऐसी होती है, यह देखे, just very quickly, then we'll come back to this topic that we were making, यहाँ पर कोई story नही है, य हम कुछ information देना चाहरे हैं, और, यह न, मैं इसको जादा, इस पर टाम नहीं लगा होगा, आगे बढ़ते हैं, तो अब हम बात करते हैं, थोड़ी सी पढ़ाई कर लेते हैं, ठीक है, तो पढ़ाई में अब यह है कि साब 2D animation अगर हमें बनानी है, तो हम कैसे बनाएं उसको तो 2D animation को बनाने के लिए आप देखेगा, बिसिकली हमने पढ़ा क्यों, 2D 3D के हमने बात क्यों की सारी के सारी, हमने बात इसलिए कि क्योंकि न, दोनों को बनाने का तरीका अलग है, दोनों को बनाने का क्या से बनता है कि कम्प्यूटर उसको अलग तरीकी से स्टोर करता ह तो हमें अलब तरीकी से डालना पड़ेगा उसनों तो वहाँ पर हम फस्स जाते हैं तो देखिए, टूड़ी अनिमेशन में सबसे पहले तो हमें प्रीप्रोडक्शन की तो जरूरत पड़ीगी प्रीप्रोडक्शन का मतलब हो जाता है कि हम क्या बनाना चाहरे हैं पहले हम तो संजेंगे क्यों कि जब तक हम नहीं समझेंगे हम कंप्यूटर कैसे समझेंगे और हमें क्योंकि बहुत सारे जो एक्चल प्रैक्टिकल अनिमेशन होती है जो big budget होती है या जो actual में कहीं पे जा रही होती है तो उनके अंदर में एक व्यक्ति उसको नहीं बनाता है उसमें एक team की जरूरत होती है हमें कुछ दो चार पाँच लोगों की जरूरत पढ़ जाती है और बड़ी-बड़ी teams भी होती है so everybody has to be on the same page everybody has to understand कि हम कहा जा रहे तो वहां पर हमें एक we have to start with a concept note जहां पर हम बहुत precisely, बहुत concisely हम कहना चाते हैं कि भई हम क्या कहना चाते हैं हमारा objective क्या है हमारा communication objective क्या है उसको हम कैसे approach करेंगे हम किन लोगों से बात कर रहे हैं और इस तरीके से हम concept note बनाते हैं उस concept note को फिर हम convert करते हैं script में अब देखिए हमने जो बात की थी infographic versus fiction की वो इसलिए की थी कि वह script का जो funda है और दोनों में अलग हो जाएगा अब हमें करेक्टर्स बनाने पड़ेंगे हमें कहानी बनानी पड़ेगी हमें देखना पड़ेगा जो हम कहानी में आएंगे तो आपने आप में बहुत बड़ा एक topic है कहानी कहना मतलब इतना आसान नहीं होता है हमें बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती है पर आसान ह और अंदर ही है, उसको बनाने का तरीका. अगर हम सोचे तो बहुत अराम से बाइप सकते हैं. We have to just imagine कि वो character, हर character की क्या background है, वो क्या बोल रहा है. अगर एक character को किसी बात पर अष्चर्य प्रकट करना है, तो उसका background हमें समझना पड़ता है. हमें देखना चाहिए कि वो character अगर कोई गायों का व्यक्ति होग तो वो कैसे अचे अचे रिप्रकट करेगा अगर कोई शहर का वह आँगा तो कैसे अगर कोई negative character होगा तो पैसे गाली देगा अगर कोई फॉद positive character होगा तो वो उसको मजाक मेले लेगा तो यह सब चीजे समझने पड़ते हैं, उसी से वह करेक्टर जिन्दा होते हैं, तो this is something very important, and इसके बाद में आता है करेक्टर डिजाइन, तो यहाँ पर हम बात करें करेक्टर डिजाइन की कि वही, विशुली हम कैसे उसको बना दें, तो अगें जैसे आपने बताया कि हम बॉडी कैसी हो, बिल्ट कैसा हो, यह सब चीजें देखनी होती है, और इन सब चीजों के बाद में फिर आता है screenplay, now screenplay is essentially script with camera movements, अगर हम एक script लिखते हैं, और उसके अंदर हम camera movements डाल देते हैं, तो उसको हम screenplay कह सकते हैं, तो script तो अगे कहानी की तरह होती है, आप पढ़ सक सकते हो, अलाकि वह भी टेक्निकल होनी चाहिए, इट शुद भी as precise as possible, और उसमें अगर हमने साथ में डाल दिया कि अब यह ऐसा short है, यह short है, तो वह screenplay बन जाता है, और उस screenplay से हम बनाते हैं storyboard, storyboard is something like a comic book, कि पूरी animation बनाने से पहले हम देखें तो से कि उसमें जो आएग कि काम नहीं होता, now this is the essence of this slide, कि जब तक हमारा लेफ्ट वाला बॉक्स पूरा हमने कवर नहीं किया है, तब तक आगे जाना बेकार है, ना केवल बेकार है, बल कि बहुत मेंगा पड़ेगा, ठीक है, इसलिए, मेंगा पड़ेगा खाली, it's not just about money, it's about effort also, कि जब तक हमें, you know unless we know where we are going, उससे पहले हमने शुरू किया था कि हम क्यों जाना चाहरें, पहले हम समझें कि हम क्यों बनाना चाहरें, फिर मता हैं कि हम क्या बनाना चाहरें, उसके बाद में हम बनाना शुरू करें, ठीक है? अब जब हम बात करते हैं, second की, इसमें आती है production, तो production के अंदर, production क बना दिया, जिसे ये पुलिस ओला बना दिया, गंबर बना दिया, चाहरपई बना दिया, तो इनको, बेसिकली इनको सजाना है, ठीक है? सौफ्ट्वेर की आप अभी चिंता मत कीजिएगा क्योंकि हर सौफ्ट्वेर में यह होता है, आप देखिए हम फोन सा सौफ्ट्वे में डील कर रहे हैं, तो आप उसकी चिंता मत कीजिए, मतलब डॉंट गेट बॉग डाउन की कौन सा सौफ्ट्वेर है, हर सौफ्ट्वेर में यह होता है, पर इस चीज को समझेगी, सबसे पहले आपको सीन बनाना है, आपको चाहरे बनाना है, और फिर एक एक चाहरे को एन में इतनी बुद्दी अवा गई है कि वो बीच चाहरे बना बना कर के दे दे गाल, तो हमारा कामासान होचाता है, तो इस चाहरे करेक्टर अनिमेशन, इसके बाद में नेक्स्ट एफ होता है सेकिंडरी अनिमेशन, पर अनुछे कि आपको यह थोड़ा सा एक्टिंग वाला तो थोड़ा सा नकली लगता ना हो क्योंकि हमेशा केवल एक ही चीज नहीं इलाते हैं, हम बहुत सारी चीज़ें और भी कर रहे होते हैं, कुछ 10 चीज़ें और स्टूरी यह भी होता है, इदर उधर भी देखते हैं, यह सब होती है सेकंडरी अनिमेशिंग्न, और यह डिपे जी हाँ, AI इसे काफी चीज़ें असान हो गई हैं, अब लोग AI भी बहुत छोटा सा कवर करेंगें, बिल्कुल बेसिक में, एंड में, ठीक हैं, तो यह सेकंडरी अनिमेशिंग्न हो जाती हैं, उसके आद में कुछ यह हो नहीं बैक्राउंड अनिमेशिंग्न, पीछे कोई यह सारी के सारी चीज़ें, जो कौन-कौन सी अब जैसे, let's go back to this one, कि अब यह एक एक करेक्टर को हमने बनाया, पीछे हमने घास बना दिया, एक हमने बर्ड बना दिया, एक हमने बादल बना दिया कहीं पे, हमने यहां पे इसकी शेडो बना दिया, सब कुछ बना दिया, यह सब कुछ को हम एक पार, कंप्यूटर की मेमरी में अनिमेट करेंगे, एक साथ, यह लाएक जैसे यह सब करेंगी होती है, शब्रिजनुरी की पारेड लिए तो हरेक उने अपनी जहांकी अपनी जहांगी पर देख ली, आपको कर दिखी तक लिग हमने एसा करूँगा, म तो software कोई भी हो, अगर computer के पर बहुत जादा रोट पड़ेगा. और computer उनको एक साथ प्ले करके, एक एक frame को record करेगा और उसको save करेगा. तो compositing में time लगता है. हम computer को बताते हैं कि सब कुछ को play कर दीजिए, सब कुछ को record कर दीजिए, and it takes time, it can take up to hours also. कई बार होता है, जिसे आपको पता है, वीडियो में, एक second में 25 frame होते हैं, 25 pictures होती हैं. तो वो 25 still, एक एक still बनाने में, computer को compositing करने के बाद में, उसको अप टू 15-20 minute भी लग जाते हैं, आदा-दा घंटा भी लग जाता है, वह complicated होता है. और वो जो चडिया हमने देखी थी, 3D के हम बात करेंगे, 3D में जो चडिया देखी थी, realistic, वहाँ बर एक-एक frame में, मतलब 2-2-3-3 घंटे लगते हैं, कि वह 25th, 1-25th of a second को बनाने में, तो आप सोचिए, यह सब कुछ करने के बाद में, फिर हम आ जाते हैं, यहां तक, this is the crux of 2-D pipeline, 2-D animation pipeline, और उसके बाद में फिर हम आ जाते हैं, पोस्ट्रेक्शन पे, पोस्ट्रेक्शन तो, it's like any other filmmaking only, इसके अंदर हम लोग उसके audio record करते हैं, उनको हम edit करते हैं, हम उसमें sound effects टालते हैं, हम music design करते हैं, फिर हम उसकी mastering करते हैं, mastering में everything is, you know, we just edit everything and we create the experience that the end user is going to have, तो यह हमारा basically 2-D animation pipeline है, थोड़ा बहुत 19-पीस उपर नीचे हो सकता है, विकाज हर, मतलब हम यह theoretical है, मगर चीजें बदलती है, हर project अलग होता है, जिसे यहां पर हमने dialogue record किया, पर किसी-किसी animation में होता है, कि जो dialogue record कर रहे हैं, जो artist है, वो बहुत senior है, उनका time बहुत कीमती है, बहुत busy होता है, जो नहीं आ सकते हैं, तो ठीक है, हम dialogue, हम scratch voiceover record करा लेते हैं, हम किसी और सो record करा लेते हैं, ताकि animation पूरी हो जाए, उसके बाद में finally उनको करेंगे, अब जब finally उनसे record करा थे हैं, तो बहुत अच्छा बोलते हैं, मैं इसको ऐसे नहीं, मैं इसको ऐसे बोल कर दिखाऊंगा, यही होता है, ठीक है, अब हम अगर आगे बढ़ें, तो यह 2D animation की, चलिए, हम 3D की बात करने से पहले, हम इसी का, एक छोटा सा example देखते हैं, हमने ठोड़ी दिर पहले, एक वीडियो देखा था, विच वाज अश्वु कुमार, जो मैंने वीडियो प्ले किया था, कि बिल्कुल आवाज नहीं आई थी, बिल्कुल जीरो आवाज आई थी, यह बहुत हलकी सी आई थी, जब शुरु शुरु में वीडियो प्ले किया था कि कुछ लोग ने का कि आवाज नहीं आ रही है तो कि बिल्कुल जीरो थी कि आवाज लाइट साउन था थीक है तो अभीना मैं एक बार दुबारा से उसको प्ले करूंगा थोड़ा थोड़ी दिर के बाद में तो आप मतलब बहुत इंपोर्टेंट नहीं है बगर बेसिक आपको समझ में आ जाएगा ठीक है मतलब समझ नहीं भी आए अगर तो भी चलेगा बट कोशिच कीज़ेगा तो देखिए हमने बेसिकली एक वीडियो बनाना था हमारा ब्रीफ क्या था हमारा ब्रीफ था कि एक करेक्टर हमने बनाने के लिए इसका नाम था अश्रुकुमार बनाने के लिए इसका नाम था अश्रुकुमार और यह एक पब्लिक सर्वेस मेसिच था इसका परपस था कि जो कुछ कम्यूनिटीज होती हैं जो घोडों पे काम करती हैं उन तक हम कैसे good practices घोडों को पालने की अच्छी बाते हैं जो है सही तरीके जो हैं जो डॉक्टरों ने बताये हैं वो उन तक कैसे पहुंचाएं अब समस्या क्या होती है यहां पर कि भई व जो लोग जो पैदा हुए हैं इस सिस्टम में सिस्टम का मतलब है कि जो बच्पन से गोड़े गोड़ी देखें उनोंने उनको अगर कोई मेरे जैसा शेहर का वादमी आ के बता रहे है कि वेटा तुम गलत कर रहे हो तो कुछ होगा वो उल्टा मुझे बताएंगे कि सर आपका दान्त रूट जाएगा तो दूर से बताओं गलत करें तो यहां पर अब हम कैसे वह बैरियर तोड़े तो वहां पर हमें अनिमेशन ने हैं तो अनिमेशन ने जब हैं तो हमने सोचना शुन किया कि भाई अब हम कैसे उन तक पहुंचे और कैसे हम एक करेक्टर हमने बहुत सारी चीज़ें ट्राइ की उसका कपड़े कैसे होगी और उनको जोड जोड करके फिर फाइनली एक करेक्टर इसका इसकी समसे कुछ तयार हुआ ठीक है उसके बाद में फिर एक इसकी उपर स्क्रिप्ट लिखी गई ठीक है तो मैं आपको ना स्क्रिप्ट भी इसकी एक स्क्रिप्ट है और एक स्क्रिप्ट अगर हमारा ओडियो ही नहीं जा रहा हुआ तो यह स्क्रिप्ट से आपको कुछ यदा फायदा नहीं होने वाला है तो एक मिनुट डीजेगा मुझे ठीक है अब तब तक अपने सवाल चालू रखिए हम कोशिच करेंगे आप कि सवालों का जवाब दे लेंगे ठीक है मैं एक मिनुट के लिए अंशेर करूंगा और जिस मुझे एक्जेक्टी वन मिनुट का ताइम दीजेगा और आम त्राइंग तो गेट एट स्क्रिप्ट और अगर कोई और सवाल है तो आप मुझे प्लीज बताईएगा देखिए यह है इस फिल्म की स्क्रिप्ट इसमें क्या हो रहा है अभी हम इसको और डिटेल में भी देख रहे होंगे इसके अंदर क्या होता है इसके अंदर हम अब मैं जस्टीपर थोड़ा सा पढ़ लेता हूं कि सब लोग शायद हिंदी नहीं पढ़ पाते हैं इसमें है कि एक गाउं में के पास एक पशुमीरा लगा है जहां चारों और जानवर बंदे हुए हैं तमाम लोग आ जा रहे हैं कहीं लौट स्पीकर का प्रचार चल रहा है चारों और जानवरों की आवाजें आ रहे हैं वहीं मेले के गोड़े में दो लोग बैटके बात कर रहे हैं और बात क्या कर रहे है तो Хасan कहा है किया सोच में पढ़ा है हीरा यहां तो एक से बढ़कर ड़ंही के है कुछले करें यह आईपनी पसंद हां दूश्त है इसके बाद में थोड़ी दिर के बाद में आता है हमारा ही रो यह जो उनकी बात को काटता है और अपनी बात को रखता है जिसे होने समझ में आए कि क्या चीज़ सही good practices क्या है तो इसी के ऊपर जब हमने अब इसके अंदर यह देखेगा जो यह येलो वाला portion है ठीक है यह yellow वाला portion है यह इसका क्या है ये की dialogues के अलावा क्या हो रहे है ये portion है जो इस script को क्या बनाता है screenplay बनाता है ठीक है हमने बात की script और screenplay के फरक की तो ये screenplay बता रहा है बना रहा है इसको ठीक है कि ये हम सारी की सारी कोशिश क्या कर रहे हैं अभी to get everyone on the same page पूरी team को बिल्कुल narration है कि पूरी team को एक ही page पर लाने की कोशिश कर रहे हैं कि सबको समझ में तो आये कि हम क्या करना चारें तो उसके लिए चीजों को भी identify करना और लिखना ये ज़रूरी है ठीक है इसके उपपर ये script बनाए जाती है तो मैं अभी ज़्यादा detail में नहीं जा रहा है बट हम लोग we'll just see कि ये कैसे बनती है फिल्म में तो हमने करेक्टर को डिजाइन किया और हमने बात की देखिये हमने जब वो script की बात की उसके बाद में हमने उस script से हमने वो instructions लिखी और उन समग instructions से हमने बनाना शुरू किया एक storyboard storyboard में हम क्या बता रहे हैं हम बता रहे हैं कि हम कैसे इसको imagine करना चाहते है ठीक है ताकि हमारी पूरी टीम हम सभी लोग एक पेच पर आ सके तो यहां पर देखिए जब उसमें लिखा गया जब हम लिखेंगे तब ही हम बना पाएंगे अब आप बनाए या आपकी टीम को कोई member बनाए या कोई artist बनाए आप लोग के साथ में बिल करके वो एक अलग बात है यह आप किस software से बना रहे हैं वो एक अलग बात है हर चीज़ों करने के बहुत तरीके होते हैं मगर करना क्या है वो हम समझना चाहरे है यहां तो करना यह है कि आपको पहले यह लिखना ज़रूरी है और उसको लिख करके फिर उसको इंटर्परेट करना ज़रूरी है एक वी कैमरा कहां रखें पूरे परशुमेले को रखना है तो हमने इसको टॉप एंगल दिखाया हमने इसको हवा में दिखाया है एंग आइ तिक आप लोगों ने शॉट टिकिंग तो संझा हूँ है ना बेसिक कैसे वीडियो में क्या-किसम के शॉट्स होते हैं यूंकि वो मैंने यूंकर कर्णा हैं परचाने के यूए हैं और किसमाने सोटार सक्ताई है तो आप जिसको ब्छाएं नहीं थोड़ा सक्ते हैं कृति हैंगलर इसकी फिम में बदनी बक्तता हैं कर तो यूंकृत उत्ले सकता है उप सुपक्यार क्राइज थैंगर आप कम films की language होती है और उसी हिसाब से इनके नाम भी होते है तो ये सब चीजें भी ideally हमें screenplay पे लिखनी चाहिए जैसे हम medium shot इसको MS मतलब medium shot देखिए XLS मतलब extra long shot ठीक है long मतलब कि हम दूर से देख रहे हैं ठीक हमारा distance is long this is long shot इसमें पुरा-पुरा character को देख रहे होते हैं this is medium long shot MLS है थीसरा फिर है medium shot most of the film is between medium shot and MCU medium close up medium close up ठीक है हम ऐसे तो अगें कोई rocket science नहीं है कोई किसी किताब में किताबों में लिखा होता है ये सब पिसरा फिर्ट इसे ही करना है कोई कानून नहीं है बट इन चीजों को follow करते हैं तो हमार लिए असान हो जाता है चीजए तो हम जब 20185 이제 our script लिख ही हो तो कमरे और निख सकते हैं कि मैं इसको देखना किसा इमइजन कर रहा हूं क्या मैं सामने से देखना चाहरा हूं , मैं साइट से देखना चाहरा हूँ, क्या मैं इसको छोटा देखना चाहरा हूँ, बड़ा देखना चाहरा हूँ, यो कि यह जब आप कर रहे होंगे, उस वक्त अगर आप डालेंगे, तो आपको, आपको confusion भी होगी और आपका time बेस्ट होगा, पूरी टीम का time और resources बेस्ट हो इसको लिख रहे हैं, कमरे में अकेले बैठे हुए, तब आप यह चीजें भी सोचिए, कि हम इसको जब इमेजन कर रहे हैं, तो यह विजुली कैसा होगा, कहीं बहुत ही किसी ने बहुत अजीब बात कर दी, तो आप जा सकते हैं, यह बिग क्लोज अप कहते हैं इसको, जो इसी तरीके से कैमरे की मूवमेंट्स होती हैं, कैमरे की मूवमेंट्स में होता है, लेफ्ट से राइट हम मूव कर रहे हैं, हम सामने से लेखना चाह रहे हैं, किसी को, हम ट्रैक आउट हम आगे से पीछे जा रहे हैं, हम जूम आट कर रहे हैं, जूम आट कर रहे हैं, जू और पैड़ पैड़ डाउन जिसके अंदर हम कैमरे को उपन नहीं लेकर जा रहे हैं तो यही सब चीज़ने जब हम डालते हैं और इन ही सब चीज़ों को देखिए यही है यही है यह सब आपको मिली जाएगा पीबीटी आपको दे दिया जाएगा तो तो, similarity ये, now this is important, कि हम किस एंगल से शूट कर रहे हैं, हम कई बार लो एंगल से शूट करते हैं किसी चीज़ को, है न, most of the time, most of the time, आई लेबल होता है, हम किसी की फोटो भी किछते हैं, तो हम आई लेबल पे देखते हैं, क्योंकि हमारा, जब हम किस से बात करते हैं, तो सामने वाला कहता है, कि इदो अदर क्या देख रहा हूँ, मेरी आखों में देखो, है ना, तो आखों में देखो, क्योंकि हम उसको हम आखों में समझते हैं, हम अपनी बोडी में कहां रहते हैं, अपनी बोडी में आखों में रहते हैं, ऐसा हमें लगता है, तो most of the time, 90% of the time, हम आखों में देख रहे होते हैं, हमारा कैमरा आखों की हम जो किसी की photo भी किफे तो हम्हें बच्चे जी जुकने लाना चाहिए को घुक यॉकर यॉचा जायAyलेवल अगर अगर हम किसी को बड़ा दिखाना चाहते है अपने से बड़ा दिखाना चोटे-चोटे उनके फंडे होते हैं, बिल्कुर हलका सा कैमेरे को नीचे कर देंगे, हमको पता भी नहीं चलेगा और मुझे लगेगा कि यार यह तु उसने बहुत बड़ा काम कर दिया, पर भूत ध्यान से देखें तो चीज़ें समझ में आती है, Similarly, अगर किसी को दिखाना है कि वो खुद परिशान है, वो तकेला है, वो डरा हुआ है, बहुत ही ऐसा है कि भाई, किम कर्तवे विमूर या असा है तो वहाँ पर अपन हाई एंगल यूज़ करते हैं, है न, वाम्जाई, जब हम वाम्जाई, बतलब अगें कभी कभार आपके वाम्जाई करें, कम यूज़ होता है, कई बार हम दिखाना चाहरे हैं कि बिल्कुल अलग से, थर्ड पार्टी को कैसा दिख रहा है, तब हम, यहां, जो कैंटिट वाला है, तीसरे, तीसरे वाला, आवाज कम आ रही है कि, आवाज आ रही है मेरी, मेरी आवाज मुझे लग आवाला होता है, जिसके अंदर की, हम कन्फूजन दिखाना चाहरे है, और फिर है, बिल्कुल उपर से दिखते हैं, यहां से सारी बात शुरू ही थी, कि मेले में हमने इस्तमाल किया है, बिल्स आई व्यू, क्योंकि हम एक बिग पिक्चर दिखाना चाहरे है, है ना, now going back to that storyboard, हमने यहां पर क्या इस्तमाल कर रहे है, हम birds eye view इस्तमाल कर रहे है, है ना, मेले में, उसी shot में, तो हमने जो यह बताया, जो यह line कहां से आय थी, यह line उसमें लिखी हुई थी न, script में, तो वही से, तो हमने यह birds eye view बनाया, और birds eye view से फिर हम लोग आ गए, एक long shot पे, जि इसको दिखता है अगर ऐसा हो तो कैमरा केवल एक को ही देख पाएगा है ना एक को देखेगा दूसरे की बैक आएगी तो हम दोनों को जब देख नहीं पाएंगे तो हम उनसे इंटिफाइ नहीं कर पाएंगे तो इसलिए ही L-shape एक जो structure है जो right side में हमने दिखाए कि एक को हम इनको एंगल पर दिखा दिया तो एक को था हम फ्रेंट से देख रहे हैं मकर दूसरे की भी पीठ नहीं है उसका भी profile दिख रहे है तो यह तब ऐसा view ही इस्तमाल होता है ठीक है और फिर यह देखिए इस वाले last वाले shot को बहुत दूर से देख रहे थे उपर से देख रहे थे हम थोड़ा सा पास आए third shot में है ना और fourth shot में हम काफी पास आ गए ठीक है यह बड़ा है इसलिए confused mark होईएगा आप इसको इस से third shot से compare कीजिए इसमें पीछे पेड़ भी है loudspeaker भी है गदे भी है और यहां से हम सीधा यहां प यह आगए वो होश्यार चाचा होश्यार का का होश्यार चाचा जो हमारे negative बाते हैं बताएंगे अब इनका जैसे मैंने बताया कि यह क्या है यह negative character है हम चाहते नहीं है कि आप इनको seriously ले आप मतलब हमारे viewers तो यह चीज हमने कैसे बनाई गई यह चीजे हमने बनाई इसके इन सब बातों से मतलब we don't want अगर हम अब देखे यही समझने वाली बात है कहीं पर कहीं कहीं पर जैसे कहते हैं कि negative character की जरूरत होती है अगर आप negative character नहीं बनाते हैं तो आपका positive character की value नहीं होगी को तो यह और and we also don't want कि लोग negative character को seriously ले तो इसलिए इसको ऐसा लहजा बनाय इसलिए नो यह उड़ी बात ही करेगा आपकोर्स अब जिसे अब इन नो का कुछ ही लोग बात कर रहे हैं आपस में कानाफूस ही हो रही है तो हमने हम camera भी पास में ले गए यह सब एक डायलोग के लिए हमें यह तो sketch करना चाहिए यह हमें कम से कम लिख देना चाहिए कि हम क्या चाहते हैं और कुछ नहीं तो केवल दो वक्सेज बना करके अगर हम मैच स्टिक फिगर से भी बना दे तो हमारा आगे का रास्ता असान हो जाता है ठीक है यह सब करते करते हैं और फाइनली जो है राइट साइड में यह जो हमारा पॉजिटिव करेक्टर ही आता है तो यह सब चीज़े हमने पहले लिखी हैं कि करेक्टर स्केच हमने लिखे हैं तब इसको बना पाएं ऐसा अगर हम स्क्रिप्ट टिक निक सीधा शुदू कर देंगे आगे जा करके हो सकता है हम फस जाए ठीक है अब आये बात करते हैं कि यह जब हमने बनाया तो देखिएगा क कि मैं अभी थोड़ा सा ओडियो प्ले करूँगा जो मने स्क्रिप्ट थी उसके उपर अब आप थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा और अपनी तरह से मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वाल्यूम विगरा फुल बढ़ा लो और आप भी कोशिश कीजिएगा कि आवाज आप तक प वाचीत है उसको जब इनिशली रिकॉर्ड किया गया तो उसमें एक स्क्रैच रिकॉर्डिंग की गई मतलब एक रफ रिकॉर्डिंग की गई जो रिकॉर्डिंग आटिस ने नहीं की थी ठीक है तो वो कुछ ऐसी थी देखें ठीक है तो यह अभी जिसा हमने देखा इसके अंदर यह क्या है यह स्क्रैच वाइसओर है तो स्क्रैच वाइसओर का मतलब है कि यह अभी हमारे पास में फाइनल वाइसओर हम नहीं करना चाहरे क्योंकि हम थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करना चाहरे तो इसके अंदर हमने ऐसे ही इसको फोन पर ही समझ लीजे रिकॉर्ड कर लिया एक टाइमिंग देखने के लिए ताकि एनिमिशन शुरू तो हो सके ठीक है उसके बाद में हम आ आते तो जैसे मैंने बताया महेंगा पड़ता हूं ठीक है महेंगा मतलब not just money effort also ठीक है अब ही देखिए यह जो आवाज अगर आप जिन लों तक पहुंची वह इसका अप्रिशिट कर पाएंगे नहीं तो बाद में सुनिएगा यह करेक्टर की आवाज इसको नेगेटिव दिया गया इसको ऐसा दिया गया कि seriously ना लिया जाए तो इसको मजा वाला इसका खड़े होने का लहजा भी इसके आवाज भी इसका और जो बातें बोलेगा तो content भी सब कुछ ऐसा होगा कि यह funny दिखे तो देखिए ठीक है अवाज आही थी वैसे इसकी just curious थोड़ी सी आवाज आप आही थी clear voice कोई बोल रहा है आप आही थी ना ठीक है हाँ exactly तो वही हमने कोशिश की थी कि यह villain जैसा sound करें इसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं इसके अंदर फिर add किया गया music और sound effects ठीक है जब music किया जाता है और sound effects SFX मतलब sound effects तो अब आप देखेगा कि क्या होता है यह शुरू हुआ था कैसे जब हमने वह वर्ड फाई जो मैंने शेयर की थी तो उसमें था ना कि दूर कहीं पर एक मेले मेला लग रहा है गाओं का मेला तो वो सब कुछ वो create कैसे किया जाए तो उसके लिए आवाजें इस का यथ, तु कुछ जाएंदानी शवाजें इनकि कुछ कि वर्ड वो दाएंदानी अच्छ कुछ प्योच्सुर्ण चाओं चलेकी जाएंगा। तो देखा आपने कैसे sound effects add किये गए, music add किया गया और music के साथ में, sound effects में किया गोडे की आवाज, यहाँ पर हमने birds की आवाज, थोड़ा सा एक सुभा दिखाने की, गाओं की थोड़ी सी चाहल पहल, कुछ आवा, तो यह सब आवाज हैं और यह सब इनकी बात करने का लहजा, यह सब कुछ animation का पार्ट है, मगर आप लोग अमेरिकाल से होरोसर का वो पढ़ेंगे sound कैसे manage करने, तो इस सब चीज़ों को इन सब topics को जोड़ करके बनाईएगा अपने, तो आपको और interesting है, SFX है sound effects, जैसे मैंने बताया, sound effects जैसे उसके अंदर wind की आवाज होती है, गाड़ी चलने की आवाज, दर्वाजी की आवाज, आप अगर online सर्च करेंगे, आपको हर चीज़ के sound effects मिल जाते हैं, आप YouTube पे देखेगा, आपको YouTube में मिल जाते हैं, आप YouTube से डाउनलोड कर सकते है और हुँच सारी websites है, जो अच्छे professional उसके लिए चाहिए, तो हम लोग record भी करवाते हैं कई बार, sound effects studio में, और कई बार हमको खरीदने भी पड़ते हैं, जो बिल्कुल high end होते हैं, तो बहुत अच्छे होते हैं, उनकी libraries होती है, मगर for your practical purpose, आपको sound effects online मिल जाते हैं, आप उन उनको download करके रखिये, उनको use कीजिये अपनी आवाज में, अगर what is more important is to first identify what you need, और उसके लिए आपको, मतलब basically that is what we are preparing you here, कि आप उसको समझ ये, कि हमें क्या क्या चाहिए, और उसकी एक चाहें तो एक list बन आले कि वही ये वाले, जब sound effects room में बैठेंगे तो ये 12 sound effects मुझ it's not special effects, no, this is no, SFX is sound effects, okay, special effects को VFX भी कहते है, ये SFX है वो VFX भी कहते है, ये SFX है वो VFX, इसको visual effects भी कहते है, okay, now going further, the final stage is of course mastering, mastering is when everything is put together in the editing software, पहले हम लोग सब को put together कर रहे था है किसमे, compositing software में, film editing में हमने किया और हमने experience create किया, जो कि finally लोग लेकर के आते हैं, ठीक है, तो ये कुछ videos है, आप इनको देख लीजेगा, उसमें आपको मिल जाएंगे, मैं भी थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ, ठीक है, तो ये सा हमने बताया कि आपको ये सब चीजों के उपर आ अब इसको देखेगा, ये 40 से किंड का एक छोटा सा एड है, ये एड है किसके उपर ये है, early marriage को रोकने के लिए, ठीक है, बहुत सारे गावों में आज भी early marriage का trend होता है, उन communities को specifically target करके इसको बनाया गया है, ठीक है, तो अब एक बार इसको देखेगा और फिर हम and we'll just quickly analyze it, ठीक है, यहां से सुनेगा, again, आवास है, तो थोड़ा सा उसको आवास के लिए अपने speakers थोड़ा तेज करके और शांती का माहल बना के सुनेगा, here it goes. बाबा, आपको याद है, जबाब में इस कारे की चंड़ा दानी? बाबा, अब बाब अब प्रशान अच्ड़ा गचे है, परसुप्यार रदो चन्तमा जाएजे. बाबा, जबाब अच्छो चीजमा बनाया पथ लका है, तो गचाहर ना सकी. तो बेसिकली यहां पर क्या हो रहा है चोड़ा साब ने चाली सेकेंट एक वीडियो देखा ठीक है इसके अंदर जब इसको बनाया गया मैं जिसे एक प्री प्रेड़ुक्शनल गजांपल बहुत जल्दी से दूँगा जब इसको बनाया गया हमनों को बताया गया है ऐक वीडियो बनाना है इसा अब हमने अगया धुड़ा से समझाना जरूरी संझा कुछ स्तेस्टिक पर Doesn't पर तो संज्ये से सही हम देखें तो सही हमारे बच्चे का जिनको हम क्लास में बता रहे हैं कि इस क्लास के इस एक साथ रही जा तो हमें ही समझ में आता है कि जब हम बात कर रहे हैं कि अभी ही 27% बच्चें की शादी होती है जब वो चिल्रन होते हैं और 16% जो है 16-19 साल की लड़कियां मैरेड होती हैं सबसे ज़्यादा इसकी प्रेविलेंस बिहार में है और यह सबसे इंपॉर्टन इसम को समझ में आई थी कि वही सम लोग जानते हैं कि यह क्राइम है ठीक है बच्चे भी जानते हैं माबब भी जानते हैं लड़कों के लड कि फॉर्म में जब कॉंसेट नोट के ही फॉर्म में यह समझना शुरू किया कि पुलिस के डर से तो नहीं रडने वाले रोग है न कि कुछ और करना पड़ेगा तो फिर वहां से आया कि अच्छा ही अगर बच्चा ही अगर बोले तो अब बच्चे को लगेगा कि मैं अगर किसी बच्ची को बोलते वह देखती हूं तो मैं भी बोल सकती हूं तो वहां से इसकी स्टोरी आया थी ठीक है और दूसरी बात हमें समझ में आया कि प्राइमरी स्कूल की एंडॉल्मेंट इस वकत अल्मोस 100% हो चुकी है इंदोस्तान में प्राइमरी स्कूल में तो हर बच जूटा सच्चा कुछ तो बोल पाएगा तो वहीं से एक करेक्टर बना गया ठीक है अब दूसरी बात एक और बात समझ में आई कि जो existing pool of wisdom कि जो हमारे गाओं के लोग है वो अगर हम उनसे बात करना चाहते हैं तो चाहे वो अनपढ़ हो मगर वो वो नहीं है क्या कहते हैं बिवकूफ नहीं है ठीक है समझदार है वो फिल भी बहुत सारी बातें समझते हैं तो इसलिए उनकी existing knowledge को अगर हम appreciate करें और उस पे हम build करें तो हम बहुत कुछ उनसे कह सकते हैं तो यह सब बातों से इसकी story बनी ठीक है जो भी आपने देखी चूटी सी मतलब वो effective तभी ब इसका storyboard बनाया गया, इस storyboard है उसका, पहले उसकी script लिखेंगे, इस script के साब से फिर एक लाइन के ऊपर storyboard बनाया गया, कि अब देखी storyboard में detail important नहीं है, इसके अंदर यह important नहीं है कि किसी का face दिख रहा है, detail में दिख रहा है कि नहीं, पर layout important है, detail स्यादा important है कि हम clear हूँ, clarity मतलब in terms of conceptual clarity important है, detail, fine, उसकी fine lines important नहीं, इस चीज को समझे रहा, ठीक है, यह देखिए, यह इसका storyboard है, सारा का सारा, जो भी आपने देखा उसका, ठीक है, बच्ची उसको देख रही है, सुन रही है, उनका कहां पर, उनका कैसे, मतलब उनका layouting कैसे होगी, कौन आगे होगा, कौन पीछे होगा, यह सब चीजे, कम से कम हमें तो clear हो, ऐसा नहीं कि हम जाकर के बैठ जाएं, और हम बोलें कि यार कुछ नो कुछ तो बनी जाएगा, कभी नहीं बनेगा, मैं आपको guarantee दे रहा हूँ, आप लगे रहेंगे, आ यहीज मुझे आपको लोग लोग लग रहा होगा, इसार software तो कुछ सिखा नहीं रहे, क्या कानिया सुना जा रहे हो, पर नहीं, यही चीजे बहुत ज़्यादे हैं, trust me, यही चीजे आपको काम आएगी, software आपको, आप जो सीखेंगे, वो तीन महीने के अंदर अंदर outdated हो ज just talk about 3D animation pipeline, अभी तक आप doubts लोग पूछी रहे हैं, कुछ भी अगर होगा तो मुझे पूछीएगा, ज़रू बता हो, ठीक है, now 3D animation pipeline आप देखिए, इसमें और 2D में क्या वरक है, आप देखिए, पहला वाला डिबबा और तीसरा डिबबा, एक्तम सेम है, जो बीच वाला ड misturing, rigging, animation, lighting and rendering, ये सब चीजे, देखिए, हमने क्या बताया था आपको शुदू में, कि जब आप computer में किसी चीज को store करते हैं, कैसे store हो रही है, वो ही decide करता है कि 2D animation है कि 3D, है ना, जब आपको 3D में उसको store करना है, नो 3D में store करना है, मतलब it will be stored as a mathematical shape, as a mathematical model, है ना, 2D, 3D box, यह, sphere, है ना, तो वो सारी shapes को create करना, that process is called modeling, फिर उसके बाद में, आप देखिए, बहुत important और बहुत interesting चीज है, कि क्या shape ही सब कुछ होती है, shape और color भी होता है ना, उसके और color भी लगाया जाता है, है ना, पीला, काला, हरा, नीला, और color के साथ में, अब देखिए, दो चीजे हैं काले रंकी, अब देखिए, मेरे पास में ये दो चीजें काले रंकी है, मेरे शकल पे देखिए, ये मेरा फोन है, ये भी काले रंका है, और ये प्लास्टी की चीजें ये भी काले रंकी, ठीक है ना, क्या दोनों का behavior, light के साथ, सेम है, देखिए, फोन में कुछ reflection के साथ दिख रहा है, और इसमें नहीं दिख रहा है, है ना, reflection इसमें भी है, मगर इसमें थोड़ा अलग किसम का है, clarity देखिए reflection की, है ना, मुझे दोनों काले दिख रही है, अब ये information, हम computer को देंगे, तब ये तो computer बना पाएगा, ये सारा part होता है, texturing का, so texturing consists of, कि कैसे हम उसमें क्या रंग दें, हम उसमें कैसा उसके surface को बनाएं कि वो smooth हो, या rugged हो, या rough हो, और तीसरी चीज है कि वो light से कैसे interact करें, ठीक है, light हमारी चारों तरफ होती है, ये अपने आप में बहुत बड़ा topic है, तो मैं बहुत बढ़ा बता हमां, light हमारी चारों तरफ होती है ये light किवल वो नहीं होती है, जो कि रोशनी बल्ब से निकलती है, या किसी tube light से निकलती है, हम किसी भी चीज को देख पाते हैं, क्योंकि उससे light आ रही होती है, हम दिवार को देखते हैं, क्योंकि दिवार से light आ रही है, कहीं से reflect हो करके आ रही है, अल्मारी हमें पीले रं कि वो कितनी light को absorb करेगी, कितनी छोड़ेगी, और जो reflect करेगी, उसो किस तरीके से reflect करेगी, एकदम सीदी सीदी reflect करेगी, तो हमें बिल्कुल mirror जैसी reflection दिखेगी, जैसी ये phone में दिखती है, है ना, बिल्कुल mirror जैसी दिख रही है, और अगर वो, अगर वो scatter हो करके करेगी, तो हमें एक generally रंग तो मिलेगा, उसके सामने वाली चीज़ का, मगर उतनी clear image नहीं मिलेगी, तो वो scatter हो रही है कि नहीं हो रही, ये सारी चीज़ें, lighting की, ये सारी चीज़ें, computer को बतानी पड़ती है, and there are lots of different variables, ठीक है, वो सारे हम हर एक surface, अपने computer की हर एक surface के बारे में बताते हैं, ठीक है, this process is called texturing, ये complicated होता है, अपने आप में एक specialized profession होता है, texturing artist या modeling artist, ये सब एक profession होते हैं, you are not expected to learn everything, it takes a lifetime to learn them, but you need to understand their capabilities, so that when you are making a, आप जब किसी project को कर रहे हो, तो आपको समझ में आए कि आप expectations set कर पाएं, कि आप उनको बता सकेंगे, और मुझे ऐसा कुछ बना कर के दो, तो वो कर के दे देंगे आपको, ठीक है, मगर उसकी expectations, उसकी capabilities को समझना आपके लिए ज़रूर ही है, ठीक है, फिर रिगिंग, नो रिगिंग में क्या बता है, जब आपने एक model बना दिया, ठीक है, अब आपने उस model को move करना है, अब आपने एक लड़का बना दिया, वो चलेगा, ठीक है, तो अगर हम देखें, तो बता सान है वो इसकी टांगे हिलेंगी, और उसको हम आगे बढ़ाएंगे, मगर क्या वो टांगे कहीं से भी हिल सकती है, अब यह मेरा बाजू है, और यह हिलेगा, तो कोनी से हिलेगा, बाजू के बीच में, तो नहीं हिलेगा, तो कम्पुटर को यह बताना, कि हमारा मॉडल कहा से हिल सकता है, और कहा से नहीं हिल सकता है, ते प्रोससे कोलिग टीकी, अब बच्भर हमने एक मॉडल बनाते हैं, उसके बाद में उसके अंदर एक सकेलटन फिट करते, ठीक है, हम उसके अंदर बहुत सारे constraints डालते हैं कि यह इतने degree तक हिल सकता है यह बाजू मतलब एक डिरेक्शन में हिलती है नो पीछे तो नहीं तक हिल जाएगी पीछे हिल जाएगी तो आप डर के भाग जाएगे बोलेंगे बूत आगया तो घुटना केवल एक डिरेक्शन में हिलता है गर्दन कितनी हिलेगी कहां पर हिलेगी तो एक एक चीज को computer को बताना यह होता है रिग यह सारे के सारे for every model so for every model we create a model we texture it we do rigging यह सब करने के बाद में then we do animation now animation के यहां पर दो मतलब हो जाते हैं कि everything that we are doing is animation second is animation specifically we are adding motion हम उसमें movement add कर रहे है so that is also that is the more specific meaning of animation so we animate each of those models so each of those models are asked उनको हम move करके दिखाते हैं हम कई बार उसकी equations बना कर एक computer में डाल देते हैं कि यह इसकी चाल ऐसी ही होती है अगर यह नो हमारी चाल होती है हर किसी की अलग होती है तो वो character के हिसाब से होती है तो उस तरीके से इनको animate किया जाता है फिर आता है lighting लाइटिंग के अंदर की कैसी लाइटिंग है वह हॉस्पिटल में अलग किसम की lighting होगी ग्राउंड में अलग किसम की होगी हर जगह के अभी कोई मुझे बता रहे है बघृटिंग रिगी में भी जरूरी होता है हम पर 3D में अफेले रिगिंग करने वड़ु है हमकए पहले रिग नहीं होता है फिर हमने लाइटिंग समझा है ठीक है प्लेड इन दे computer's memory और computer एक एक frame को render करने के लिए बहुत ज्यादा time लेता है उसमें बहुत ज्यादा high-end processors को भी minute मतलब कई-कई minute लग जाते हैं 1 25th of a second को render करने में तो just imagine कितना ये काम कहां से कहां पहुंच जाता है so this is called rendering और उसके बाद में of course there is post-production जहां पर हम लोग ने अभी समझी लिया कि post-production में क्या-क्या होता है ठीक है तो इसके बाद में हम बात करते है infographics की quickly infographics हमने देखा ही था infographics तो इसके अंदर तो कुछ खास ऐसा है नहीं समझाने वाला इसमें basically यह है कि हमारा जो concept होता उसके इसाफ से हम इसको interpret करते हैं shapes बनाते हैं उन shapes को movement को देते हैं ठीक है अभी हमारे पास में time कितना बचाता है यह हमारे पास में around 10 minute है तो मैं quickly आप लोगो अगर कुछ concepts बतातेता हूं जो कि आपको help करेंगे resources को अब देखिए होता क्या है कि जो आप लोग resources को बनाएंगे न तो आपको बहुत सारे resources online computer से download करने पड़ेंगे और उनको आप अपने software में use कर रहे होगे तो जब आप वो करते हैं उस वक्त आपको कुछ online libraries कापी इस्तमाल किया जा सकता है तो उस वक्त आपको यह देखना ज़रूरी है कि जो आप download कर रहे हैं वो कितना इस्तमाल हो सकता है तो यहाँ पर एक concept आता है vector और raster का हम जो भी चीज़ बनाते हैं वो computer में कैसे store होती है यह 2D में भी इस्तमाल होगा 3D में भी इस्तमाल होगा पर यह concept को समझना ज़रूरी है तो vector जो है वो computer में equations की तरह स्टोर होता है जैसे गोलाई है तो यहाँ पर गोले की इकुन लगी है सीदे लाइं की equation लगी है तो equation लगी है तो उसका मातलब यह हो गया कि जब हम इसको इसका जब close-up shot बनाएंगे जब पास में जाएंगे यह बड़ा हो जाएगा उस वक्त भी यह उतना ही smooth रहेगा क्योंकि वो एक equation है equation में नया variable डाल दिया जाएगा computer की memory में तोड़ा सा time जरूर लगेगा मगर वो एक नया curve बन जाएगा और वो कर उतना ही smooth होगा on the other hand sometimes it is stored as pixels pixels are picture elements as we all know each of these boxes are pixels so when it is stored as a pixel so when it is stored as a pixel when we zoom it and when we see it, what will happen? it will become boxes, because ultimately it is a pixel and when it is bigger, it will become 4 pixels so the boxes will be interpreted as a computer as boxes so now why this is important for us is we have to also decide when we are saving something how do we want to save it in the computer कि वो इस्तमाल कैसे हो और वो कैसे उसका you know हम यह भी देखना पड़ेगा की अगर कोई चीज दूर-दूर ही रहेगा माली जे एक bird है जो उनराय जिसका हमारी स्टॉरी से वो जड़ादा इंपॉर्टन नहीं है तो उसको वेक्टर बनाने के हमें जरूरत नहीं है उसको हम रहने दे सकते हैं और वो पीछे से दूर दूर से उड़के निकल गया पर अगर कोई चीज है जिसका हमें पता है कि क्लोजब भी आएगा तो इसमें डिटेल भी डाली जाए इसके अंदर वेक्टर इसको बनाया ज तो यहां पर ही समझना जरूरी है कि जो हमारे सॉफ्ट्वेर में जो हमारे इमेजिस हैं जब आप कुछ डाउनलोड अगर करना चाहें कहीं से भी कोई अगर आप इमेजिस बनाना चाहें कुछ तो आपने को देखना है कि वह जेपेग अगर है तो वह रेस्टर होगा पी अगर है तो वेक्टर होगा यह फाइल फॉर्मैट से ठीक है इसी तरीके से इसी तरीके से इसके अंदर एक चीज़ होती है जिससे कहते हैं एलफा चैनल तो एलफा चैनल में क्या होता है कि एलफा चैनल में कि देखना पड़ता है कि कोई भी चीज़ जो है वो उसके अंदर चांस्पिरेंसी है कि नहीं अगर एक इमेज है तो वह कहीं से किसी पॉंट पे ट्रांस्पिरेंट तो नहीं हो लिए क्या हम चाहते है कि वह आ नहीं हो तो अगर ऐसा होता है तो हम्हें देखना पड़ता है कि वह शुद्बी सेट विद एलफा चैनल नॉम्मली तीन चैनल से पन सेव करता है कि इसी फ तो चौथा चैनल होता है, alpha channel, alpha channel is transparency, अब जैसे इनकी यह बच्ची है, बच्ची की टोपी है, now this is a jpeg, if it is a jpeg then every pixel in this box will have some color, ठीक है, computer की memory में, अगर हम इसका png लेते हैं, तो उसमें हम alpha channel डाल सकते हैं, तो उसके अंदर यह transparency add हो जाती है, कि यह area transparent हो गया, हम कही बार कुछ चीज़ा ऐसी download करते हैं, जिसके अंदर transparency होती है, और उसको हम फिर compositing में, composite कर सकते हैं, चीज़ों के साथ में, किसी के उपर रग दिया, तो ऐसा लगे है, उसने पहना हुआ है, या उसके उपर है, तो वहाँ, किसी ने पूचे jpeg और png मे सारी की सारी industry के अलगे लोगों का, जिसमें बैठकर के, मुनें एक convention बोला कि हर company जो हर studio एक ही तरीके से सेव कर लेगा, तो उसको jpeg का नाम दिया गया, jpeg जो है, क्या कहते है, मतलब अब यह थोड़ा सा ज्यादा complicated हो जादा है, basically, यह frequency domain में काम करता है, और, मतलब, pictures को compress कर देता है, बिनना उनकी quality खराब किया, यह इसका फायदा होता है, इसका नुकसान ही होता है, कि इसके अंदर alpha channel नहीं होता है, PNG में alpha channel हम डाल सकते है, PNG में compression नहीं होता, मतलब quality बिल्कुल भी खराब नहीं होती, इसमें जितना हम चाहें तो quality खराब हो सकती है, jpeg में, म कभी खराब नहीं होती है, और PNG में alpha channel होता है, ठीक है, अब हम बात करते हैं कि हमें, अब animation जब बनानी है, तो देखे, मैंने आपको बताया कि मैं तो हम लोग जो इस्तमाल करते हैं, हम लोग कुछ professional softwares use करते हैं, blender, after effect, C sub use करते हैं, and they are, मतलब serious softwares, और वो, it takes time to learn them, it takes effort there are a lot of free resources available, and they are very easy to learn, आप अगर इसको देखेंगे, तो देखेंगे, किसी ने पुछा, what is better to take PNG or JPEG, सब बेटर तो आपकी ज़रुरत पर डिबेंड करेगा ना, firstly, you have to understand, do you need an alpha channel or not, आपको समें transparency चाहिए, या एक rectangle चाहिए, क्या size चाहिए, यह सब चीज हैं, इन सब चीज तो very quickly, यह कुछ free animation और editing के software's हैं, जो online available हैं, इन में सब में कुछ तो चीज़ें बिलकुल free हैं, अभी बहुत तेजी से चीज़ें बदल रही हैं, पिछले एक साल में बहुत सारी AI-based software's आगे हैं, उन में बहुत सारी चीज़ें, they have made a lot of things possible, so जैसे मैंने लाइटिं की बात की थी, जैसे मैं रिगिंग की बात की थी, वो सारे decisions, जो एक लाइटिंग आर्टेस्ट और जो एक रिगिंग आर्टेस्ट लेता है, वो artificial intelligence हमारे वियाव पर बे सकती है, which means lot of man-ards are saved, but it does that in a very, मतलब वो mechanical तरीके से काम करता है, जैंकि computer है वो, तो वो larger picture नहीं समझ सकता, त पर फायदे है, so these software's I would request you to go to adobe express, इनकी website, आप उसा गूगल पर मिल जाएंगे, इन सब पर आप जाएंगे, इन में आपको, यह वेरी easy, उसे ता आपको एक अदा अगाउंट करना पड़े, और शुरू में सकते हैं, थोड़ा सा मुश्किल लगे, but trust me, if you start walking, बहुत जल यह, this is a completely free professional software, there are real movies, Hollywood movies also being made on DaVinci Resolve, the only thing is, इसाथ में hardware आता है, hardware से company, उस से पैसे ले लेती, software उने पूरी दरह से फ्री किया हो है, यह आपके computer पे प्ले हो जाएगा, मतलब, of course, जितना high-end computer होतना अच्छा है, तो high-end GPU, of course, exactly high GPU frequency चाहिए उसके लिए, but, this is very easy to use, and थोड़ा सा बस आपको time लगाना पड़ेगा इसके उपर, blender आपको मेरे खाल से सिखाया भी जाएगा, यहापर, open short भी आपको सिखाया जाएगा, बाकी sessions में, तो इन दोनों से तो आप अपी और इससे परिचित हो जाएगे, and trust me, all of them, there is not much difference, they are all alike, सभी में, मतलब, ले दे करके वोई 3-4 चीज़े होती है, जब एक को सीख जाएगे, तो आप सब को सीख जाएगे, ठीक है, मगर effort थोड़ा सा लीजेगा, जब आप कुछ बनाना चाहते हैं, आपको ख अगर Tata's को एक गाड़ी बनानी है, ठीक है, उनको Nano बनानी है, so they don't start with making, कि हम पहले टायर बनाएं, तो उनको टायर थो C8 के खरीद ले जाएंगे, इंजर हम Honda का ले लेंगे, फ़लानी चीज़ यहाँ से ले लेंगे, तो यह वोई है, तो हमें हर एक चीज़ बनानी में प आपको बहुत सारी चीज़ आउनलाइन मिल जाएंगी, और वो सारी चीज़ों के लिए यह websites है, इनको आप नोट कीजिए, इनको आप पर जाएए, फ्लीपिक पर बहुत सारी resources हैं, लाखों resources है, और अगर आप थोड़े सा, कैसमें budget होता है, थोड़ा सा अगर आप उसका चीज़ें असान हो जाएंगी, ठीक है, इसके बाद में, अगर, हमार आप टाइम हो चुका है, और मैंने तोड़ा सा AI के बार में रखा था, बट अगर, जो है, और अलड़ी वो और हो चुका है, तो फिर, I think we can, if you have any questions, we can take the questions also, or if you want, we can take a little bit about that also, जैसा आप लोगों की जैसा बताएं, तो हम लोग उस तरीके से आगे बढ़ सकते हैं, which format of image is good for? अगर कुछ सवाल हैं तो फ्लीज बताएं, we want hands-on practice on 2D, I understand, आपको प्रेक्टिस मिलेगी सर, अभी यह थोड़ा से इंट्रोड़क्टरी सेशन है, आगे के सेशन में आपको एक सॉफ्ट्वेर पे बेसिक चीजें बताई जाएंगी, I think next session ही है, जिसमें आपको बताया तो अग्मेंटिट रियालिटी जो होता है वो होता है जब आप, AR-VR मतलब और वर्चुल रियालिटी ठीक है, तो अग्मेंटिट रियालिटी में क्या होता है कि आप जो है क्या कहते हैं जो किसी भी कैमरा की जो इमेज आ रही है उस इमेज पे कंप्यूटर जेनेरेटेड इमेज को सुपरिंपोस करते हैं तो उसको अग्मेंटि रियालिटी कहते हैं और ये काम रियल टाइम में हो रहा होता है ठीक है, इसका सबसे ज़्यादा सिंपल एक्जाम्पल है आपके जो इंस्साग्राम के फिल्टर होते हैं आप अपनी फोटो लगाते हैं कैमरे में दिखते हैं और आपकी फोटो पे टोपी आ जाती है ये इस इस इंपले स्वाम को पना भी सकते हैं आपको एक 3D मॉडल ही बनाना है केवल 3D मॉडल बनाना है उसको ए डारेक्शन देनी है और सामने बाले जो चीज जो कंप्यूटर से आएगा उसको मैप करना है तो पेसिक चीज़े हैं ये थोड़ी सी कॉंप्लिकेटेट है वगर बिल्कुल मैंता है र गूगल ने बहुत अच्छा एक headset निकाला था उसका नाम है देखिए एक तो Facebook ने निकाला था उसका नाम है और गूगल ने निकाला था उसका नाम है मुझे नाम नहीं आधार आप सर्च कीज़ेगा आपको मिल जाएगा तो वो उसमें नॉर्मल फोन भी लग जाता है और आप augmented reality और virtual reality आप यूज कर सकते हैं तो थोड़ा सा भी किवल ये एक elementary session है आप Google पर सर्च कीज़े आपको बहुत सारी चीज़े मिल जाएगे अगर आपको कुछ वस्ते हैं कहीं पर doubts होते हैं तो आप यहां पर पूछेगा अगर जरूरत है तो आप मुझसे भी पूछ सकत है मैं अगर जरूरत होगी तो मतलब पॉसिबल होगा तो मैं जरूर बताना बताने की पुस्चिश करोंगा और बाकी I think we can call it a day Dr. Alok? Thank you so much sir. Thank you sir. Pleasure was all mine.